खबर ये थी कि कोरोना वायरस सिर्फ धरातल के माध्यम से ही इंसानों तक पहुंचता है, लेकिन हाल ही में एक रिपोर्ट से पता चला है कि ये जानलेवा वायरस हवा में भी घंटों तक जीवित रह सकता है।
Delhi World Public School, India number one emerging school, जहां है academics, sports and performing arts का बेहतरीन combination।
Admissions open from pre-nursery to 9th.
खबर ध्यान से देख लीजिए, क्योंकि दुनिया में महामारी बनकर कहर बरपाने वाले कोरोना को लेकर अब तक खबर ये थी कि कोरोना वायरस सिर्फ धरातल के माध्यम से ही इंसानों तक पहुंचता है, लेकिन हाल ही में एक रिपोर्ट से पता चला है कि ये जानलेवा वायरस हवा में भी घंटों तक जीवित रह सकता है और ये सच है। इसीलिए आपके बचाव के लिए ये जानकारी हम लेकर आए हैं। दुनिया भर में दो लाख के लगभग लोगों को संक्रमित कर चुका कोरोना अब और भी खतरनाक लगने लगा है। जब से ये खबर आमने, आ, सामने आई है कि कोरोना का संक्रमण हवा में भी फैला है, तब से अब वास्तव में टोटल लॉकडाउन की जरूरत नजर आने लगी है और ये तब तक किया जाए जब तक कि कोरोना वैक्सीन उपलब्ध ना हो जाए। नेशनल इंस्टिट्यूट ऑफ एलर्जी एंड इन्फेक्शियस डिसीज ने कोरोना संक्रमण, संक्रमण पर शोध किया है। इस संक्रमण के प्रारंभ होते ही एनआईएआईडी के शोधकर्ता बारीकी से कोरोना वायरस को मॉनिटर कर रहे थे और उसी मॉनिटरिंग के बाद अब उन्हीं शोधकर्ताओं ने बताया है कि कोरोना संक्रमित व्यक्ति के खांसने या छींकने से बाहर आए ड्रॉपलेट्स हवा में कुछ समय तक रह सकते हैं और इस दौरान इसके संपर्क में आने वाले व्यक्ति को भी अपना शिकार बना लेते हैं। इस महत्वपूर्ण तथ्य को पता लगाने के लिए शोधकर्ता वैज्ञानिकों ने एक डिवाइस के जरिए एरोसोल को हवा में छिड़काव किया। दरअसल ये एरोसोल कोरोना वायरस होने पर छींक या खांसी में बाहर आने वाले माइक्रोस्कोपिक ड्रॉपलेट्स के नकल थे और इस प्रयोग के माध्यम से वैज्ञानिकों ने पाया कि कोरोना वायरस धरातल के अलावा हवा में भी घंटों तक जीवित रह सकता है। New England Journal of Medicine में प्रकाशित अपनी इस रिपोर्ट के माध्यम से वैज्ञानिकों ने दावा किया है कि आप खुली हवा में भी कोरोना वायरस के संक्रमण से सुरक्षित नहीं हैं। इन शोधकर्ताओं ने बताया कि खांसी या छींक में बाहर आए माइक्रोस्कोपिक ड्रॉपलेट्स लगभग तीन घंटे तक हवा में सक्रिय रह सकते हैं और इसका अर्थ है कि कोई भी व्यक्ति यदि तीन घंटे बाद भी वहां पहुंचे तो हवा में घूम रहे कोरोना वायरस के ड्रॉपलेट्स का शिकार बन सकता है। वहीं दूसरी ओर इस मामले पर इंडियन एसोसिएशन ऑफ पीडियाट्रिक्स में मीडिया सेल के अध्यक्ष डॉक्टर रवि मलिक ने कहा है कि कोरोना वायरस को रोका जा सकता है। उन्होंने कहा, आमतौर पर फेफड़ों से संबंधित वायरस बच्चों को प्रभावित करते हैं और उनमें मृत्यु दर भी अधिक होती है, लेकिन ये कोरोना वायरस के मामले में सच नहीं है और इससे डरने की भी कोई जरूरत नहीं है। ये एक रोकी जाने वाली बीमारी है। MTTV INDIA भी आपसे अपील करता है कि कोरोना वायरस से घबराए नहीं, लेकिन बचाव के लिए अपना पूरा ध्यान रखें। वहीं खबर यह भी है कि 20 लाख के करीब छात्र विदेशों में फंसे हैं और छात्रों को वापस लाना केंद्र के लिए एक बड़ी चुनौती बना हुआ है। अस्थायी रूप से कुल एक करोड़ तीस लाख लोग विदेशों में मौजूद हैं और केंद्र सरकार ने इसके लिए इन्हें देश में वापस लाकर आइसोलेशन में रखना और इतने बड़े खतरे से बचना एक बड़ी चुनौती हमें नजर आ रही है।
नमस्कार, मैं हूं अमिताभ बच्चन। देखिए, हम सब मिलकर नोवल कोरोना वायरस या कोविड 19 को फैलने से रोक सकते हैं। इसके लिए हमें बचाव के कुछ तरीके अपनाने होंगे। खांसते या छींकते समय हमेशा अपने मुंह को रुमाल से या टिश्यू से ढकें। इस्तेमाल किए हुए टिश्यू को तुरंत ढक्कनदार कचरे के डब्बे में डाल दें। अपनी आंख, नाक और मुंह को हाथ से न छुएं। आप अपने हाथों को समय-समय पर साबुन और पानी से लगभग 20 सेकंड तक धोएं। भीड़ भाड़ वाली जगह पर जाने से बचें। अगर आपको खांसी, बुखार या सांस लेने में तकलीफ हो रही है तो आप दूसरों से दूरी बनाए रखें। ऐसे लक्षण दिखने पर तुरंत तुरंत अपने डॉक्टर से सलाह लें। अस्पताल में आप अपने मुंह पर मास्क या रुमाल जरूर रखें। अधिक जानकारी के लिए स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय की एक हेल्पलाइन है शून्य एक एक दो तीन नौ सात आठ शून्य चार छः। अपनी सुरक्षा के लिए हमारी मदद कीजिए।